दोस्तों, इस वीडियो में हम चार स्टॉक साथ में डिस्कस करने वाले। आज हम tata steel को डिस्कस करेंगे और हम tata motors को भी डिस्कस करेंगे और आज साथ में हम tata power को डिस्कस करने वाले। एक और कंपनी को डिस्कस करने वाले जो बहुत ही ज़बरदस्त बोनस देने जा रही है और समय आ चुका है, उसमें अगर आप निवेश करेंगे तो आपको अच्छा बोनस मिल सकता है और स्टॉक एक तरह से मल्टी बैगर भी साबित हुआ है। यहाँ पे अगर tata steel की बात करें तो एक बहुत बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है। tata steel ने एक बहुत बड़ा अचीवमेंट किया है। क्या है वो अचीवमेंट, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ क्या इस समय tata steel में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? और अगर हम tata motors की बात करें तो इस बार तो कंपनी ने कमाल ही कर दिया है। पिछले सात क्वार्टर के बाद पहली बार कंपनी आ गई है भारी प्रॉफिट में और बिजनेस तेज़ी से बढ़ रहा है। आज से उनके व्हीकल की प्राइस भी बढ़ चुकी है, यानी आने वाले समय में इनके प्रॉफिट में और बढ़ोतरी होगी। तो क्या इस समय हमें tata motors में निवेश करना चाहिए? tata power की बात करें तो कंपनी ग्रीन एनर्जी सेक्टर में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है और अब बजट आने वाला है। क्या होगी बजट में संभावना है और क्या आने वाले समय में tata power में एक तेजी का दौर आएगा? वैसे आज स्टॉक बहुत ज़बरदस्त दौड़ा है, काफ़ी समय के बाद चार परसेंट की तेजी देखिए, तो क्या tata power में इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आज हमारे बाजार ने लगभग फ्लैट क्लोजिंग दी है। बीएसई सेंसेक्स 59,549 के स्तर पर क्लोजिंग है, 49 पॉइंट की मामूली सी तेजी के साथ में। अब आप देख सकते हो कि आज काफ़ी ज़्यादा बाजार वॉलेटाइल रहा। एक तरफ 400 पॉइंट की हमने गिरावट देखी, एक तरफ 300 पॉइंट की तेजी भी देखी, उसके बाद में लगभग फ्लैट क्लोजिंग है। अब ये समझ सकते हो कि ये जो बाजार में तेजी नहीं बन रही है इसके पीछे वजह है एफ I. F I जम के बिकवाली करे बाजार में। आज भी उन्होंने five thousand four hundred thirty nine rupees की भारी बिकवाली की है। और आप ये देख ही सकते हो इस महीने के अंदर यानी जनवरी महीने में उन्होंने forty one thousand four hundred sixty four rupees का अपना माल बेच दिया है। वो लगातार बिकवाली कर रहे हैं और इसी वजह से बाजार में अभी फिलहाल हमें एक बड़ी तेजी की उम्मीद बहुत कम है। लेकिन हमारी सारी आशा कल के बजट के ऊपर है। बजट में क्या अनाउंसमेंट होती है उसके बाद में हो सकता है कि इनका जो मूड है वो चेंज हो जाए। अब tata steel की बात करें, स्टॉक आज 119 पे क्लोजिंग दी है, पॉइंट सेवन टू परसेंट की तेजी के साथ, यानी लगभग एक परसेंट की तेजी है। अब यहाँ पे tata steel ने एक बहुत बड़ा कमाल किया है। tata steel ने अब स्लैग के माध्यम से खेती की संभावना को यहाँ पे फलीभूत कर लिया है, यानी ध्रुवी गोल्ड के नाम से एक नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है खेती के लिए। ये खेती में एक नई क्रांति लाने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हो tata steel ने स्लैग से खेती करने के लिए एक नया प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है। सरायकेला खरसावां जिले के आदित्यपुर में इसके लिए एक प्लांट स्थापित किया गया है। इसकी शुरुआत मंगलवार को आदित्यपुर में की गई है, जहां से इसका उत्पादन शुरू हुआ है। इसका उद्घाटन tata steel के VP new technology Debashish Bhattacharya ने किया है। पासा इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के अजय कुमार अग्रवाल भी मौजूद है। यहाँ पे आप देख सकते हो करीब पच्चीस हजार टन प्रतिवर्ष स्लैग का उत्पादन होगा और इसका नाम ध्रुवी गोल्ड रखा गया है। इस प्लांट की स्थापना वर्धन प्रोसेसिंग एजेंट की ओर से tata steel के सहयोग से की गई है।
यह प्रोडक्ट फिलहाल बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और उड़ीसा के लिए ही उपलब्ध होगा और इस स्लैग के प्रोडक्ट से खेती वाली ज़मीन को और उपजाऊ बना दिया जाएगा ज़मीन को। और आप देख सकते हो कि जो सामान्य यूरिया का इस्तेमाल करते हैं उससे खेती को, ज़मीन को है बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और आप देख सकते इससे वो नुकसान खत्म होगा। इसमें iron, silicon, calcium, sulphur, boron, magnesium और न्यूट्रिएंट्स होंगे। तो बहुत सारे ऐसे उर्वरक होंगे जो ज़मीन को बहुत ज़्यादा उपजाऊ बना देंगे। वैसे तो देखें तो इसका पैटर्न tata steel ने बहुत सालों पहले करवा लिया था, लेकिन अब इस प्रोडक्ट को बाजार में उतारा है। तो एक तरह से ये गेम चेंजर साबित होगा और खेती में लोगों का जो एक प्रोडक्शन है उसमें वृद्धि होगी। ये काफ़ी ज़्यादा वरदान साबित होने वाला किसानों के लिए। अब tata steel की बात करें, इसके अच्छे अच्छे टारगेट निकल के भी आ रहे हैं। आप देख सकते हो कि प्रभुदास लीलाधर की तरफ से वैशाली पारेख ने इसका 140 का टारगेट दिया है। उनके हिसाब से इसमें आने वाले इसमें 140 की प्राइस देखने को आराम से मिल सकती है। 120 के आसपास आपको खरीदारी करनी है। अब यहाँ पे देखिए ग्लोबल ब्रोकरेज अब जेफरीज ऑलरेडी इसका 150 का टारगेट दे चुके हैं। उनके हिसाब से आने वाले समय जिस तरह से चाइना की जो लॉकडाउन की सारी गतिविधियां खत्म हो चुकी है, जीरो कोविड पॉलिसी को उन्होंने बंद किया, उसके बाद में स्टील सेक्टर में एक बूम आएगा और इसकी प्राइस आराम से 150 तक जा सकती है। दूसरी तरफ आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने इसका 122 का टारगेट दिया हुआ है, जो लगता है कि जल्द ही आ जाएगा। तो कुल मिला के tata steel में ये खरीदारी का मौका है। नजरिया लॉन्ग टर्म का लेकर इस समय आपको tata steel में निवेश कर लेना चाहिए। अब हम चलेंगे tata motors की तरफ। स्टॉक आज 451 पर क्लोजिंग दी है 1.77% की तेजी के साथ में। पिछले एक महीने में स्टॉक में 14% की जबरदस्त हमने तेजी देखी है और अगर हम सिर्फ 5 डेज की भी बात करें, स्टॉक ने 8% की तेजी बताई, जबकि इस दौरान बाजार में काफ़ी बड़ी गिरावट हुई है। अब tata motors ने अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया, काफ़ी शानदार रिजल्ट रहा है। अगर हम रिवेन्यू को देखें तो दिसंबर 2021 में जहाँ पे 72,229 के बीच के आसपास था, वो इस दिसंबर में बढ़ के 88,489 के बीच के आसपास पहुंच गया। जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है रिवेन्यू में और प्रॉफिट में तो कंपनी ने कमाल कर दिया। दिसंबर 2021 में जहाँ पे 1,516 के बीच का लॉस था, जून में ये लॉस बढ़ के 5,007 करोड़ तक पहुंच गया। भारी लॉस जॉन लॉस में आ गई कंपनी, लेकिन दिसंबर 2022 की बात करें तो इनको कंपनी को हुआ भारी प्रॉफिट 2,958 के बीच का बम्पर प्रॉफिट और पिछले सात क्वार्टर के बाद पहली बार कंपनी प्रॉफिट में आ गई है और इसीलिए यहाँ पे माहौल पॉजिटिव बना है। इनका जेलर का बिजनेस भी काफ़ी कमाल कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हो सिटी ग्रुप ने tata motors की बाइक की कॉल दिया, उनका जो टारगेट है वो 548 5 का है, जो काफ़ी शानदार है। इसके अलावा देखें तो एक बड़ा डिसीजन और tata motors ने लिया है। आज से उन्होंने अपने पैसेंजर व्हीकल की प्राइस को बढ़ा दिया है। आप देख सकते हो करीब 1.2% के आसपास इसकी प्राइस बढ़ेगी। अलग अलग व्हीकल के हिसाब से इसकी प्राइस को बढ़ाया गया है और इसके पीछे वजह कि इनपुट कॉस्ट बढ़ी है उनके रॉ मटेरियल की, लेकिन इसका फायदा आने वाले समय टाटा मोटर को बिल्कुल दिखाई देगा। तो ये मौका है tata motors में खरीदारी करने का। नजरिया लॉन्ग टर्म का लेकर खरीदारी आपको जरूर कर लेनी चाहिए।
अब हम चलेंगे tata power की तरफ। आज स्टॉक की क्लोजिंग 212 पर रही, जहाँ पे 4.21% की ज़बरदस्त तेजी देखने को मिली। अब देख सकते हो कि आज इसने 4% की बम्पर तेजी दिखाई है और यहाँ पे देख सकते हो कि इसके टारगेट भी निकल के आ रहे। आप ये समझ ही सकते हो कि यहाँ पे 230 का टारगेट देखने को मिल सकता है। 204 के आसपास की खरीदारी की सलाह थी। ये आप देख सकते हो संजीव भसीन की तरफ से इसके बाय के टारगेट दिए गए, जो जल्द ही यहाँ पे 230 का हमें टारगेट देखने को मिल सकता है। स्टॉप लॉस 198 का निकल लगाने को कहा गया था। अब H D F C securities की तरफ से भी इसकी बाय की कॉल है, उनका जो टारगेट है वो 243 का है। अब आप देख सकते हो कि हमारा बजट आने वाला है, कल बजट हमारे सामने होगा। तो ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए बहुत सारी अनाउंसमेंट हो सकती है। सरकार ने अपना national green hydrogen mission launch कर दिया है। सरकार का यहाँ पे सोचना है कि आने वाले समय में ग्रीन हाइड्रोजन के माध्यम से एक ग्लोबल हब बनना है इंडिया को, और बहुत सारा इन्वेस्टमेंट होने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हो इस बजट में काफ़ी कुछ है जो अनाउंस हो सकता है, जिसका फायदा tata power को डायरेक्ट होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि tata power विंड और सोलर एनर्जी दोनों में ही सक्रिय है। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए चार्जिंग स्टेशन बना रही है और स्टोरेज का काम भी करी है। तो ये समझ लो कि इसके लिए जो सरकार की तरफ से अनाउंसमेंट होगी उसका सीधा फायदा tata power को होता हुआ दिखाई देगा। वैसे सरकार पीएलआई स्कीम और लॉन्च कर सकती है नई, इसके अलावा सरकार ग्रीन सॉवरेन बॉन्ड्स ला रही है और इसके अलावा टैक्स बॉन्ड्स भी ला रही है। तो बहुत सारी यहाँ पे अनाउंसमेंट होगी इस बजट के माध्यम से, जिसका फायदा आने वाले समय में tata power को होगी। tata power इंडिया की बहुत बड़ी मजबूत कंपनी है, तो ये समझ सकते हो कि ये बजट के बाद में यहाँ पे एक तेजी का दौर शुरू हो सकता है। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके हमें बिल्कुल tata power में इसी समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आपको ये ध्यान होना चाहिए कि tata power की बात करें तो ये स्मार्ट मीटर भी बना रही है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी सेव तो होती है, इसके अलावा जो उसकी चोरी होती है, लीकेज होती है, वो भी बंद हो जाती है। आप ये भी समझ सकते हो कि पिछले एक साल में tata power बिल्कुल नहीं दौड़ा और मुझे लग रहा है कि अब ये दौड़ने का समय शुरू हो चुका है। जल्द ही आपको tata power में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। ये एक लंबी रेस का घोड़ा एक लगातार वैसा ही रिटर्न दे सकता है जैसा इसने कोविड काल में दिया था, जब 28 का स्टॉक 300 तक चला गया था। तो बिल्कुल वैसा रिटर्न देने को स्टॉक तैयार है, निवेश आपको जरूर कर लेना चाहिए। अब हम चलेंगे उस स्टॉक की तरफ जो आपको शानदार बोनस देने जा रही है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एम के प्रोटीन्स लिमिटेड की। यहाँ पे इसकी प्राइस फिलहाल 2121 की है, जहाँ पे 0.30% की मामूली सी गिरावट देखने को मिली। लेकिन इस स्टॉक ने पिछले एक डेढ़ साल में लोगों को बम्पर रिटर्न दिया, ये मल्टी बैगर साबित हुआ है। इसका 52 वीक का लो देख सकते हो 136 का है, लेकिन इसका 52 वीक हाई 2439 का है। तो बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया इस स्टॉक ने। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कंपनी अब बोनस देने जा रही है टू वन के रेशियो में। यहाँ पे इसकी एक्स बोनस डेट हमारे सामने आ चुकी है तीन दो दो हज़ार तेईस, यानी फरवरी की तीन तारीख। अभी अगर आप कल शेयर खरीदते हो तो आपको बिल्कुल बोनस मिल सकता है, क्योंकि इसकी रिकॉर्ड डेट भी तीन दो हज़ार दो तेईस ही है। तो कल ही आपको इस शेयर में खरीदारी करनी चाहिए, तो बिल्कुल आपको ये बोनस मिल सकता है और स्टॉक काफ़ी शानदार लग रहा है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.